आपके पास oppo reno 11 है, 11 pro है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप app clone kaise kar सकते हैं अपने फ़ोन में। App clone करने के लिए आप यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, ऐप्स पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे ऐप क्लोनर का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन सपोर्ट करती है वो शो हो जाएंगी। तो अभी मेरे फ़ोन में ज़्यादा एप्लीकेशन नहीं है, इस वजह से ये खाली facebook दिखा रहा है। तो इसको आप ऑन कर लेंगे और जो जो एप्लीकेशन दिखाएं उनको आप ऑन कर सकते हैं। बाकी इसको आप रीनेम कर सकते हैं। यहाँ पे क्लोन वाला जो है ना, ऑफिशियल है या पर्सनल है, यहाँ पे वो चीज़ें आप लिख सकते हैं, ठीक है। सेव कर लेंगे तो पर्सनल लिखा हुआ आ जाएगा। आप चाहो तो इमोजी भी लगा सकते हैं, इसको कट करके यहाँ पे इमोजी वगैरह लगा देंगे, सेव कर लेंगे तो इस नाम, नाम से शो करेगा। इसको आप छोड़ देंगे, बैक कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो लिस्ट दिख जाएगी कि कौन-कौन सी एप्लीकेशन आपका फ़ोन सपोर्ट करता है, क्लोन कर सकता है। तो आप चाहो तो इन्हें इंस्टॉल कर सकते हो यहीं से ही। इसके बाद कुछ नहीं करना, बैक कर लेना है। देख सकते हैं आप यहाँ पे एक facebook ये रहा आपका, और जो इमोजी लगाया था आपने ये रहा वो facebook। तो ये ऑफिशियल मान लो या पर्सनल, दोनों आपका काम करता है सेम। बस इसमें ऑटोफिल नहीं होता है, आपका नेम वेम वो सॉरी नंबर वगैरह डिटेक्ट नहीं करता है ऑटोमेटिक। इसमें ऑटोफिल होता है जो आपके सिस्टम में इंस्टॉल्ड होता है। और इसको आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं अगर आपके काम का नहीं है तो इसको आप रिमूव कर लेंगे यहाँ से। और यहाँ से नहीं रिमूव हो रहा तो आप जो सेटिंग में आपने ऑन किया था ना ऐप क्लोनर पे जाके, इसको आप बंद कर देंगे, डिलीट कर देंगे, तो यह यहाँ से डिलीट हो गया है। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।